हेलो फ्रेंड्स मैं निर्पेंद्रे यादव सीनियर रिसर्च अनाल इस स्वस्तिका एंवे स्मार्ट लिमूटेड आज हम बात करेंगे डॉलर इंडेक्स और यूजडी आएनर का कमोडिटी के प्राइजेस में क्या इंपेक्ट पड़ता है फ्रेंड्स ग्लोबलाइजेशन के इस यूग में कमोडिटी के प्राइजेस केवल डिमांड और सप्लाय तकी सिमित नहीं है Central Bank की रणनीती, interest rate और currency में होने वाले fluctuation compact community के prices में भी पड़ता है So friends, dollar index और रूपी में भी एक correlation होता है अगर dollar index उपर जाता है तो रूपिया डाउन रहता है और अगर dollar index डाउन रहता है तो रूपिया उपर जाता है इंडिया, gold, crude और base metal का net importer होने के कारण USD INR में जो भी fluctuation होता है उसका impact इन commodities पर जरूर पड़ता है अगर रूपिया मजबूत होता है तो इन commodities के prices down रहते है और अगर रूपिया कमजोर होता है तो इन commodities के prices उपर रहते है फ्रेंट्स अब हम बात करते हैं dollar index की तो dollar index वर्ल्ड की 6 प्रमुक currencies के against में dollar में होने वाले moment को शो गरता है सभी commodities dollar denominator होने के कारण dollar में होने वाले fluctuation का impact इन सभी commodities के prices में परता है फ्रेंट्स अगर dollar strong होता है तो commodities की मांग घड़ जाती है वही dollar weak होता है तो commodity की demand बढ़ जाती है ये सभी commodity dollar के inverse में movement करती है फ्रेंट्स यूएस की economy वर्ल्ड एकनॉमी की health का barometer मानी जाती है अगर यूएस की economy खराब होती है तो वर्ल्ड की economy जल्दी खराब होने की अशंका बनी होती है वर्ल्ड की economy में crude oil और base metal का consumption काफी बड़े पेमाने पर किया जाता है अब अगर यूएस की economy खराब होने के कारण dollar index में गिरावट होती है तो इन commodities के भाव भी गिरने लगते है उसी के opposite अगर economy मजबूत होने के कारण dollar index में बड़त होती है तो crude और base metal ये commodities के भाव भी देरे देरे बढ़ने लगते है अगर हम conclusion की बात करें तो Indian market में इन commodities के price USD INR के सांसर चलते है जबकि international market में चलने वाला dollar index के opposite ये मोग करती है इसमें होने वाले एक exception की हम already discuss कर चुके है This was all about today's topic and thank you for watching our video